जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो बेटा जैसा कि आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आज हम लोग अकाउंटिंग Terminology या जिसे हम कहते हैं लेखांकन शब्दावली, इसके बारे में क्या करने जा रहे हैं बेटा, पढ़ने जा रहे हैं। देखो क्या होता है मुद्दा कि जब हम, जब भी, भी हम Terminology की बात करते हैं तो टर्म्स का मतलब क्या होता है कि जो भी आप अकाउंटिंग में चीज़ों को सुनते हो, चाहे डेटर हो, क्रेडिटर हो, बिल रिसीवेबल हो, बिल पेबल हो, सेल हो, रिटर्न हो या परचेज हो, परचेज रिटर्न हो, क्लोजिंग हो, ओपनिंग हो, ये सब क्या होता है ये हम आज कर, कवर करने जा रहे हैं। और ये Terminology देखा जाए तो आप लोगों ने क्लास 11th, जो भी बच्चे commerce बैकग्राउंड से हैं उन लोगों ने क्लास 11 चैप्टर 2 या चैप्टर 3 में इस Terminology को ज़रूर पढ़ा होगा और आप उससे गो थ्रू भी रहे होंगे। ऐसा नहीं कि आप कोई नई चीज़ पढ़ने जा रहे हैं, बस ये है कि आपका मैं जो बेसिक चीज़ें हैं जो आपके दिमाग से थोड़ी बहुत स्लिप हो गई हैं उसको हम सिर्फ क्या करने जा रहे हैं बेटा, रिवाइज कराने जा रहे हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले आपका पॉइंट आता है बेटा बिजनेस क्या होता है। तो आपको अच्छे से पता है कि सर बिजनेस धन को कमाने के उद्देश्य से किया जाता है और जहाँ पर गुड्स और सर्विसेज का क्या होता है, एक्सचेंज होता है, जहाँ पर सेलर और परचेजर एक दूसरे से क्या होते हैं, मिलते हैं। और मिलते हैं क्यों मिलते हैं? इसलिए मिलते हैं ताकि वो लाभ कमाएँ। भाई हम और आप किसी से मिलते हैं, जैसे हम अपने दोस्त से अगर मिल रहे हैं तो क्या लगता है कि हम उससे कुछ लाभ कमाएँगे, कुछ प्रॉफिट कमाएँगे? बल्कि अपना लॉस ही करके आ जाते हैं। कैसे? दोस्त ने कहा चल भाई कुछ खिला दे, खिलाना पड़ेगा। अब अलग बात है कि आप लोग खुद खा लेते हैं, वो अलग चीज़ है, लेकिन जब आप बड़े हो जाएँगे तो आपको खिलाना पड़ेगा। लेकिन जब आप बिजनेस के पॉइंट पे बात करते हैं बेटा, तो बिजनेस के पॉइंट पे अगर हमारा दोस्त भी हमारी दुकान पे आ रहा है और हमसे कह रहा है कि भैया ये वाली चीज़ हमको दे दीजिए, तो भी हम उसको क्या करेंगे बेटा, ऐसे ही फ्री में दे देंगे या उसके बदले में कुछ पैसा लेंगे? कुछ तो पैसा लेंगे, कुछ पैसा लेंगे ना। और वो जो पैसा लेंगे वो कॉस्ट के बराबर लेंगे या कॉस्ट से ज़्यादा लेंगे? जवाब दीजिए, कॉस्ट के बराबर लेंगे या कॉस्ट से ज़्यादा लेंगे? कॉस्ट से ज़्यादा लेंगे बेटा, बराबर नहीं लेंगे, क्योंकि अगर हम बराबर लिए तो हम व्यापारी ही नहीं हैं। व्यापारी का सबसे पहला उद्देश्य होता है कि आप प्रॉफिट कमाइए, चाहे 50 पैसे का ही कमाइए, चाहे 1 रुपए का ही कमाइए। जैसे आप क्लास में बैठ के, अ, चिलगम खा रहे हैं मान लीजिए, जब आप क्लास में बैठ के चिलगम खाते हैं और चिलगम का प्राइस कितना रुपया है, एक रुपया, एक रुपया, तो उस एक रुपये पर भी सोचो, सोचो। <clears throat> समझो ध्यान से भाई, एक रुपए का जो आप बगल बबल गम खा रहे हैं, ठीक है, तो एक रुपए का जो, ध्यान दीजिए, जो आप एक रुपए का बगल बबल गम खा रहे हैं, अब उसको आपने कहाँ से खरीदा? आप कस्टमर हैं ना, आपने उसको कहाँ से खरीदा? सर रिटेलर से खरीदा है। अच्छा, रिटेलर ने कहाँ से खरीदा होगा? होलसेलर से खरीदा होगा। होलसेलर ने कहाँ से खरीदा होगा बेटा? डिस्ट्रीब्यूटर से खरीदा होगा। डिस्ट्रीब्यूटर ने कहाँ से खरीदा होगा? कंपनी से खरीदा होगा। तो सोचो, जो चीज़ आपको एक रुपए की मिल रही है, रिटेलर उसको कितने रुपए में खरीदा होगा? क्या एक रुपए में ही खरीदा होगा? नहीं सर, अस्सी पैसे में खरीदा होगा। और रिटेलर ने होलसेलर से खरीदा तो होलसेलर ने कितने का खरीदा होगा? साठ पैसे का खरीदा होगा। हम हम एक छोटा सा हाइपोथेटिकल एग्जांपल ले रहे हैं। आपने एक रुपए का खरीदा, इसने अस्सी पैसे का खरीदा, इतने साठ पैसे का खरीदा, इसने चालीस पैसे का खरीदा और इसने इसको बीस पैसे में बनाया होगा। ये जो बीस बीस पैसा मैं आपको बता रहा हूँ, या चालीस पैसा बता रहा हूँ, या साठ पैसा बता रहा हूँ, या अस्सी पैसा बता रहा हूँ, ये कॉस्ट बता रहा हूँ मैं, कॉस्ट नहीं बल्कि सेल प्राइस बता रहा हूँ। और आपको भी पता होगा कि बेटा सेल बराबर कॉस्ट प्लस प्रॉफिट होता है। सेल बराबर कॉस्ट प्लस प्रॉफिट होता है। इसका मतलब ये अस्सी पैसे में प्रॉफिट छुपा है जो कि होलसेलर ने कमाया होगा, साठ पैसे में प्रॉफिट छुपा है जो कि डिस्ट्रीब्यूटर ने कमाया होगा, चालीस पैसे में प्रॉफिट छुपा है जो कि कंपनी ने कमाया होगा। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? तो बिजनेस क्या होता है सर? व्यापार करने के लिए जो भी कुछ हम काम करते हैं वो हमारा क्या कहलाता है? बिजनेस कहलाता है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा? अब अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि बेटा बिजनेस के तीन पोर्शन होते हैं। कितने पोर्शन होते हैं बेटे? तीन पोर्शन होते हैं जो कि आप लोग ये इसी बार पढ़ेंगे, ठीक है। एक जिसे हम कहते हैं एकल व्यापार या जिसे हम कहते हैं सोल प्रोपराइटरशिप। दूसरा होता है बेटा जिसे हम कहते हैं पार्टनरशिप, और तीसरा होता है बेटा आपका क्या? कंपनी। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बात समझ में आ गई? अच्छा, एक चीज़ और बताऊं, इन तीनों के अलावा दो चीज़ और होती है। एक होता है आपका एच यू एफ और एक होता है आपका कोऑपरेटिव सोसाइटी, ठीक है। अब आप ध्यान से सुनिए, आप लोग छोटे बच्चे नहीं हैं कि मैं आपको सिर्फ तीन ही चीज़ बताऊं। अगर किसी ने पूछा कि ज़रा बताइए फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, तो आप पांचों का नाम लेंगे, आप पांचों का नाम लेंगे। पहला क्या है? सोल प्रोपराइटरशिप। दूसरा क्या है? पार्टनरशिप। तीसरा क्या है? कंपनी। चौथा क्या है बेटा? एच यू एफ, जिसे हम हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली कहते हैं। और लास्ट आपका क्या है? कोऑपरेटिव सोसाइटी। अब आप कहोगे कि सर सोल प्रोपराइटर तो समझ में आ रहा है, पार्टनरशिप भी आ रहा है समझ में, कंपनी भी थोड़ा बहुत आ रहा है, ये एच यू एफ क्या होता है? एच यू एफ का मतलब ज्वाइंट हिंदू फैमिली। जैसे क्या होता है कि एक ही परिवार के लोग मिलकर जब व्यापार चलाते हैं, एक ही परिवार के लोग जब मिलकर क्या चलाते हैं बेटा, परिवार चलाते हैं, अरे परिवार कह रहे हैं, व्यापार चलाते हैं, तो आपका एच यू एफ कहलाता है। अच्छा, कॉर्पोरेटिव सोसाइटी का मतलब क्या होता है? कॉर्पोरेटिव का जिसे हम कहते हैं सहभागिता। जैसे क्या होता है कि यहाँ पे चार पाँच दस लोग मिल जाते हैं और मिलकर अपने एक निश्चित उद्देश्य के लिए, अपने आप को लाभ कमाने के लिए, पाने के लिए वो लोग व्यवसाय शुरू कर देते हैं। ठीक है, जैसे कम्युनिटी जिसे कहते हैं आप, कम्युनिटी, ठीक है, आप कभी भी जाइए किसी तीर्थ स्थान पे जाइए तो वहाँ पे लिखा रहता है कौन सा फलाने कम्युनिटी, लिखा रहता है कि नहीं लिखा रहता है? लिखा रहता है। तो वहाँ पे आप कोई नॉन अदर कोई पर्सन जाएगा तो उससे पैसा लेंगे, और अगर कोई उनकी कम्युनिटी का पर्सन जा रहा है तो उससे उतना नहीं पैसा लेंगे, बल्कि थोड़ा सा क्या लेंगे, कम लेंगे। बात समझ में आ रही है बेटे? तो फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कितने तरीके के हो गए? पांच तरीके के हो गए। किसी को कोई समस्या तो नहीं? हेडिंग डालकर लिख लीजिएगा फॉर्म ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन और पांचों के नाम लिख लीजिएगा। ठीक है बेटा, चलो अब हम अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। और हमारा अगला पॉइंट क्या है बेटा, ध्यान देंगे। हमारा अगला पॉइंट है आपका फाइनेंशियल ईयर क्या होता है सर। अब देखो, अगर आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि जब हम अकाउंटिंग एक पीरियड पढ़ रहे थे, याद है कि नहीं याद है अकाउंटिंग पीरियड? तो अकाउंटिंग पीरियड में मैंने आपको बताया था कि दो तरीके के हमारे पीरियड होते हैं, एक होता है हमारा फाइनेंशियल और एक होता है हमारा क्या, कैलेंडर। जितने भी ऑर्गेनाइजेशन होते हैं आज के समय के 2024 की अगर हम बात करें, जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं, चाहे सोल हो, चाहे पार्टनर हो, चाहे कंपनी हो, चाहे कॉर्पोरेटिव हो, चाहे एच यू एफ हो, सब का सब बेटे फाइनेंशियल ईयर फॉलो करते हैं, सब का सब फॉलो करते हैं। कारण क्या है? क्योंकि फाइनेंशियल ईयर जिसे हम लोग अपने भाषा में कहें तो ये आपके देश का सच बताएं तो कैलेंडर यहीं से स्टार्ट होता है, इंडियन कैलेंडर है ये, आप ऐसे समझो, फाइनेंशियल ईयर इंडियन कैलेंडर कहलाता है। और जो एक जनवरी को आप लोग happy new year happy new year कहते हो ना, वो विदेशी वाला है बेटा, मैं नहीं बोलता हूँ। <laughs> वो अलग बात है, जब किसी ने मुझे बोला तो मैंने पलट के बोल दिया कि जा, किसी ने मुझे हैप्पी न्यू ईयर कहा तो मैंने भी पलट के कह दिया जा हैप्पी न्यू ईयर। मैंने किसी को पर्सनली नहीं भेजा, किसी ने भेजा तो मैंने भेजा, नहीं तो वो मेरे को वो समझ लेता, क्या कहते हैं, एटीट्यूड वाला समझ लेता। ये एक तो सबसे बड़ा दुख है। चलिए आगे देखेंगे। तो फाइनेंशियल ईयर बेटा क्या होता है, एक साल का पीरियड होता है जो कि स्टार्ट कहाँ से होता है आपका, एक अप्रैल से स्टार्ट होता है और ख़त्म कहाँ से होता है बेटा, इकतीस मार्च को ख़त्म होता है। बेटा बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया, कोई समस्या तो नहीं? चलिए अब आगे बात करते हैं प्रोपराइटर, जिसे हम बड़े प्यार से मालिक भी कहते हैं। मालिक कौन होता है सर? अरे जो व्यापार को खड़ा करे, जिसने जिसने व्यापार, जिसने व्यापार को स्टार्ट किया। देखो मैं आपको बताऊं, आप जैसे प्यारे बच्चों के लिए ही मैंने इतनी बड़ी मशीन लगाई है। हाँ, ये देखो छोटी सी दिख रही होगी। इसका, इसका सबसे बड़ा पहला काम क्या होता है जानते हो? ये सिर्फ मेरी आवाज़ को पहचानता है। आप लोग जब बोलते हैं तो आप लोग चाहे जितना वो कर लीजिए, बस थोड़ा सा ब्लिंक आ जाता है बीच में बस, है ना, इसी को कहते हैं नॉइस। चलिए कोई बात नहीं। बेटा मैं क्या करूं, मैं और नहीं तो क्या, वेरी च-, वेरी चालाक ब्रो। <laughs> चलो आओ देखो मालिक क्या है। हाँ मालिक क्या है, आओ देखें। मालिक कौन? सबका मालिक एक। सबका मालिक एक मतलब जो व्यापार को प्रारंभ करे। जैसे सोल प्रोपराइटर की बात करें बेटा, तो सोल प्रोपराइटर में एक ही व्यक्ति रहेगा ना। पार्टनरशिप में मिनिमम कितने होंगे बेटे? दो। मैक्सिमम कितने होंगे? पचास। कंपनी एक्ट 2014 के अनुसार। लेकिन कंपनी एक्ट 2013 की अगर हम माने ना तो 100 लोगों को वो कहता है, और कंपनी एक्ट 1956 की अगर हम माने तो 200 लोगों को वो कहता है। लेकिन आप कंफ्यूज ना होइएगा, सिर्फ 2014 मानिएगा, क्योंकि हम लेटेस्ट वर्जन फॉलो करते हैं। लेटेस्ट वर्जन क्या है? 2013 की 2014? 2014, ठीक है बेटा। तो 50 लोग मैक्सिमम। कंपनी की बात करें तो कंपनी में मिनिमम कितने? देखो डिपेंड करेगा कि पब्लिक कंपनी है कि प्राइवेट कंपनी है। पब्लिक कंपनी है तो मिनिमम 7, और अधिकतम कितनी होगी बेटा? अनलिमिटेड होगी। मैं लिख देता हूँ इसे आप लोगों के लिए, ठीक है। हाँ मैं लिख देता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग आगे चल के भूल ही जाएंगे। देखो बेटा, हाँ हाँ, माई मिस्टेक, मिस्टेक से हो गया। देखो मिनिमम मैक्सिमम, उसको जर्नल, देखो इसके बाद आपका जर्नल एंट्री स्टार्ट होगा, लेकिन जर्नल एंट्री स्टार्ट होने से पहले ये टर्म्स आप ज़रूर जानिए, नहीं तो पता चले उसमें ट्रांजेक्शन आए और आप कहें सर ये क्या लिखा है। हाँ ठीक है। मिनिमम बेटा कितने हैं आपके? मिनिमम कितने हैं? एक। मैक्सिमम का कोई यहाँ पे कॉन्सेप्ट नहीं है। पार्टनरशिप की बात करेंगे, पार्टनरशिप की बात करेंगे तो मिनिमम बेटा दो हैं, मैक्सिमम आपके कितने हैं बेटा? पचास हैं। यहाँ पे आप 2014 लिख दीजिएगा, ठीक है, 2014 के अनुसार, ठीक बेटा।
फिर उसके बाद कंपनी है, कंपनी में, कंपनी में मिनिमम है, देखिए पहली है आपकी पब्लिक कंपनी, बेटा ध्यान देंगे, पहली आपकी पब्लिक कंपनी है, मिनिमम आपके सात हैं और मैक्सिमम आपके अनलिमिटेड है बेटा, ठीक है। फिर उसके बाद प्राइवेट कंपनी की बात करते हैं, प्राइवेट में मिनिमम दो हैं, मैक्सिमम आपके दो सौ हैं, ठीक है बाबू। हाँ, एक ही बंदा बना है तो एक ही है। फिर कंपनी के बाद फिर आ जाइए इस पे एच यू एफ पे आ जाइए, एच यू एफ बेटा इसमें मिनिमम, मिनिमम, मिनिमम दो इसमें भी हैं और मैक्सिमम अनलिमिटेड है बेटा, मैक्सिमम अनलिमिटेड है, ठीक है बेटा। फिर आ जाइए आप कोऑपरेटिव सोसाइटी में, इसमें मिनिमम दस हैं और मैक्सिमम आपके, एक बार इसको गूगल कर लीजिएगा, शायद अनलिमिटेड है कि क्या है, शायद अनलिमिटेड ही है, एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। मिनिमम कोऑपरेटिव में दस हैं और मैक्सिमम आपके अनलिमिटेड हैं, नोट कर लीजिएगा इसको। एक बार गूगल कर लीजिएगा कि minimum number of cooperative society and maximum number of cooperative society, ठीक है। तो मालिक वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया बेटा, ठीक है, कोई समस्या तो नहीं। चलो आगे देखेंगे। देखिए इसमें लिखा भी है the person who set up the company और a business who has all right related to the business and bear all the risk, uh, risk, uh, risk of the business is called the proprietor. ठीक है बेटा, चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद कैपिटल क्या होता है सर? अरे ओनर के द्वारा, ओनर के द्वारा जो भी कुछ अमाउंट इन्वेस्ट किया जाता है, और मैंने आपको बताया था कि तीन तरीके से इन्वेस्टमेंट होती है। पहला क्या होता है बेटा? पहला क्या होता है? कैश होता है। दूसरा क्या होता है बेटा? एसेट्स होता है। और तीसरा क्या होता है आपका? काइंड होता है, है ना। लिखो, लिखा क्या है? To start any business some investment is a needed so that it can buy the necessary assets and goods used in the business. This investment is called the investment. This investment is a call, this investment is a called the capital.
ठीक है, हाँ दस है ना, ठीक है। तो कैपिटल क्या होता है बेटा? जो भी ओनर के द्वारा इन्वेस्ट किया जाता है आपका बिजनेस में, इसलिए इन्वेस्ट किया जाता है। जैसे एक बार सवाल आता है कि सर पैसा लगाते ही क्यों हैं, पैसा लगाते ही क्यों हैं, तो भैया इसका आंसर लिखा तो है, to buy the necessary goods and the assets. वही बिजनेस में जो भी आवश्यक आवश्यकताभूत संपत्तियां होती हैं या गुड्स होता है उसको खरीदने के लिए कैपिटल की ज़रूरत है, और वो कैपिटल किसके द्वारा लगाया जाएगा? आपका ओनर के द्वारा लगाया जाता है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसकी ट्रांजैक्शन की। तो ट्रांजैक्शन मैंने आपको बताया था बेटा कि ट्रांजैक्शन का मतलब क्या होता है, relation between the seller and purchaser, relation between seller and purchaser. या आप ये भी कह सकते हो कि सर सेलिंग और अ बाइंग, सेलिंग और a buying goods and services between the two और a more trader with the aim to earn the profit is called the transaction, is called the transaction. और ये जो ट्रांजैक्शन है, ये जो सौदा है, ये दो तरीके का होता है, एक आपका कैश ट्रांजैक्शन और एक आपका क्या, क्रेडिट ट्रांजैक्शन। कैश ट्रांजैक्शन क्या होता है? जहाँ पे हमें पैसा मिलता है, एक्चुअल में पैसा मिलता है। और क्रेडिट ट्रांजैक्शन का मतलब होता है कि जहाँ पे भरोसा मिल रहा है, वादा मिल रहा है, प्रॉमिस मिल रहा है, वो आपका क्या कहलाएगा? क्रेडिट ट्रांजैक्शन। वहाँ पे आपको पैसा फ्यूचर में मिलेगा। वहाँ पे पैसा आपको कब मिलेगा? फ्यूचर में मिलेगा। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। चलिए फिर अब आगे बढ़ते हैं। तो ट्रांजैक्शन के बाद अगला पॉइंट हमारा क्या कहलाता है? गुड्स कहलाता है। तो जब भी, भी हम गुड्स की बात करते हैं तो गुड्स का मतलब क्या होता है? जिस बिजनेस में हम हैं, जिस नेच जो हमारा नेचर ऑफ बिजनेस है, उस नेचर ऑफ बिजनेस में जो हम रेगुलरली सेल और परचेज कर रहे हैं, जो हम रेगुलरली क्या कर रहे हैं बेटा, सेल और परचेज कर रहे हैं, तो वही आपका क्या कहलाएगा? गुड्स कहलाएगा। जो भी हमारा नेचर ऑफ बिजनेस है। जैसे मान लीजिए मेरी आ, क्या कहते हैं आपका क्लोथ की दुकान है, तो क्लोथ की अगर मेरी दुकान है तो जो भी मैं क्लोथिंग खरीद रहा हूँ, बेच रहा हूँ, वही मेरे लिए क्या बन जाएगा? मेरा गुड्स हो जाएगा। देखो क्या लिखा है कि goods are brought and the brought and the sale regularly and maintain in the mainly in a business. जो भी हम बिजनेस में रेगुलरली डील कर रहे हैं वो हमारा क्या कहलाएगा बाबू? बिजनेस का गुड्स कहलाएगा। अब एग्जाम्पल के लिए देखो यहाँ पे ग्रोसरी स्टोर का मैंने एग्जाम्पल लिया है। अब ग्रोसरी स्टोर में क्या क्या मिलेगा? साबुन मिलेगा, तेल मिलेगा, शैम्पू मिलेगा, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं कि कॉपी किताब कलम मिले, वो स्टेशनरी शॉप में मिलेगा।
अब ऐसा तो नहीं कि जूता चप्पल मिले, वो आपका क्या कहते हैं वो चप्पल वाली दुकान पे मिलेगा। क्लियर हो गया बेटा? अच्छा, आगे एक पॉइंट दिया है कि ज़रा बताओ परचेज क्या है। अरे जिस गुड्स को हम दूसरे व्यापारी से खरीद रहे हैं, एक बात बताइए, आप ये जो जो भी चीज़ें पढ़ रहे हो ये बिजनेस के पॉइंट पे पढ़ रहे हो कि कस्टमर के पॉइंट पे पढ़ रहे हो? बिजनेस के ना। तो हम खरीदेंगे किससे? व्यापारी से ही तो खरीदेंगे। हम किससे खरीदेंगे? व्यापारी से ही खरीदेंगे। हम व्यापारी, हम रिटेलर, हम होलसेलर, हम डिस्ट्रीब्यूटर, हम कंपनी, हम ही हम तो हैं। चाहे हम कंपनी बन जाएं, चाहे डिस्ट्रीब्यूटर बन जाएं, चाहे होलसेलर बन जाएं, चाहे रिटेलर बन जाएं, लेकिन कस्टमर नहीं बनेंगे हम। कस्टमर नहीं बनेंगे। क्यों? क्योंकि कस्टमर अगर हम बने तो फिर इतना पढ़ने की ज़रूरत ही क्या है? क्या कस्टमर कभी रिकॉर्डिंग करता है? क्या कस्टमर कभी क्लासिफिकेशन करेगा? क्या कस्टमर कभी अकाउंटिंग का जितने भी टर्म है वो सब पढ़ेगा? उसको क्या ज़रूरत है पढ़ने की? उसके लिए तो सिर्फ एक ही चीज़ है, या तो इनकम या तो एक्सपेंस, या तो आएगा या तो जाएगा, यही चीज़ तो है। और जाएगा तब जब कुछ आएगा, ये भी तो चीज़ें समझो ना। तो परचेज क्या होता है बेटा? क्या लिखा है कि when goods and services are brought from the another trader supplier in the business is called the purchase, is called the purchase. अब यही परचेज आपका दो तरीके का होगा, या तो कैश परचेज या तो फिर आपका क्या, क्रेडिट परचेज। क्योंकि अभी अभी आपने देखा था कि ट्रांजेक्शन दो तरीके का है। ट्रांजेक्शन आपका कितने तरीके का है? दो तरीके का है, या तो कैश या तो फिर आपका क्या, क्रेडिट। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? आगे देखेंगे। अब इसी परचेज को हम, इसी परचेज के बाद अगला पॉइंट हमारा क्या आता है? सेल आता है। सेल क्या होता है? अरे भाई सेल हम किसको करेंगे? बिजनेसमैन को करेंगे या किसी कस्टमर को करेंगे? बिजनेसमैन को या कस्टमर को? कस्टमर को। जिसको भी हम बेचेंगे वो हमारा कस्टमर होगा, जिससे भी हम खरीदेंगे वो हमारा सप्लायर होगा। ऐसे समझो, जिससे हमने खरीदा वो हमारा सप्लायर, जिसको हमने बेचा वो हमारा कस्टमर। ऐसे समझो, being a business student, being a commerce student, आपके दिमाग में एक चीज़ क्लियर होनी चाहिए कि आप जिसको बेच रहे हो वो आपका कस्टमर है, जिससे आप खरीद रहे हो वो आपका सप्लायर है। यानी बिजनेस वो भी तो कर रहा है, बिजनेस वो भी कर रहा है, आप भी बिजनेस कर रहे हो, both are B to B concept. ठीक है बेटा, क्या लिखा है कि when goods और services, when goods are services are sold to the another merchant, मतलब customer, in the business is called the sale. Clear हो गया बेटा? अब उसी तरीके से एक पॉइंट और आता है कि सेल रिटर्न क्या होता है। अरे भाई, अरे सॉरी, परचेज रिटर्न क्या होता है? आपने अभी सामान खरीदा था, किससे? सप्लायर से ना। कोई सामान अच्छा नहीं आया, टूटा फूटा हो गया या उसकी एक्सपायरी डेट आ गई, क्या करोगे? अपने पास रखोगे? वापस कर दोगे ना।
क्या कर दोगे? वापस कर देंगे। भाई सीधी सी बात है, क्या लिखा है? Purchase return when the goods are, when the goods purchased in the business are return to the party, मतलब किसको? Supplier, is called the purchase return. यानी goods return to the supplier, goods return to the supplier is called the purchase return. और सपोज करो अगर सेल रिटर्न कह देता तो, सपोज करो अगर वो पूछ लेता what is the sale return, तो क्या कहते हैं हम? Customer return the goods, customer return to the goods, ये भी तो कह सकते हो ना। देखो क्या लिखा है, sale return when the goods are sold the business are return by the party, मतलब कौन? आपका कस्टमर, इज कॉल्ड द आपका क्या? Sale return. पॉइंट क्लियर हो गया बेटा? अब सामने देखो, इसी सेल और, अ, इसी सेल और परचेज के बीच में जो आप कैश, अ, क्रेडिट वाला कॉन्सेप्ट पढ़ रहे थे ना, कैश और क्रेडिट वाला जब आप क्या पढ़ रहे थे, कॉन्सेप्ट पढ़ रहे थे, तो कैश को छोड़कर जो क्रेडिट का कॉन्सेप्ट है, मतलब कौन सा? Credit sale return, cash sale return, या फिर क्रेडिट परचेज, या फिर आपका क्या, क्रेडिट परचेज। ध्यान दो, जो आपके डेटर होते हैं उनका ओरिजिन क्या होता है? उनका ओरिजिन होता है आपका क्या? क्रेडिट सेल। उनका ओरिजिन क्या है आपका? Credit sale. और जो आपके क्रेडिटर होते हैं इनका ओरिजिन क्या होता है आपका? Credit purchase. ये चीज़ें आपको याद रखनी है बेटा, भूलनी नहीं है। ये चीज़ें याद रखनी है कि क्रेडिट सेल, जिसको भी आप सामान बेचोगे, सामान किसको बेचोगे? कस्टमर को ना, तो वो कस्टमर हमारा क्या बनेगा? डेटर। वो कस्टमर हमारा क्या बनेगा? डेटर। अच्छा, सामान किससे खरीद रहे थे आप? सप्लायर से। उधार खरीद रहे हो ना, सामान किससे खरीद रहे हो आप? सप्लायर से। और सप्लायर से जो सामान खरीद रहे हो उधार खरीद रहे हो, बाद में उसको दोगे कि नहीं दोगे? वो आपका क्या कहलाएगा? क्या कहलाएगा बेटा? क्रेडिटर कहलाएगा। अच्छा, नाम यहाँ पे हिंदी में गलत लिख उठा है। डेटर को देनदार कहते हैं और क्रेडिटर को क्या कहते हैं आपका? लेनदार कहते हैं। क्लियर हो गया बेटा? दिक्कत तो नहीं? चले फिर आगे, चलो। फिर उसके बाद अगला पॉइंट आता है बेटा ड्राइंग। ये क्या होता है शब्द, ये क्या होता है सर? देखो ड्राइंग का मतलब अभी तक आप पैसा लगा रहे थे, कौन पैसा लगा रहा था? बिजनेसमैन। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि बिजनेसमैन का भी मन करता है। जैसे अभी मैं सुबह की बात बताऊं, मैं आ रहा था घर से, तो, अ, जब मैं घर से आ रहा था तो किसी ने मुझसे कहा कि कुछ दे दीजिए। मैंने कहा क्या भाई? अरे कुछ नगद नारायण दे दीजिए। मैंने कहा अच्छा ठीक है।
एक बड़ी अच्छी आप बात मैं आपको कहूँगा कि जब भी, भी आप लोग शादीशुदा हो जाइएगा तो जब भी, भी आपके वो घर से बाहर जाएंगे तो उनसे कहिएगा कि हमको कुछ ज़रूर दे दें, क्योंकि घर से निकलते समय अगर पति अपनी पत्नी को कुछ देता है, ये मैं नहीं शास्त्र कहता है, तो उस दिन वो पैसा ज़रूर कमाएगा। और मैं लालची बचपन से हूँ, तो इसीलिए मैं क्या करता हूँ, जब भी मैं निकलता हूँ घर से तो मैं कुछ ना कुछ ज़रूर दे देता हूँ। तो आज मेरे पास फुटकर नहीं था, <laughs> फुटकर नहीं था, 500 की नोट थी। तो मैंने कहा कि एक काम करो, ये पैसा ले लो, इसमें से 100 रुपये ले लेना। तो उन्होंने कहा अरे भैया फुटकर तो नहीं है। मैंने कहा एक काम करो, तुम्हारे पास है ना 400 रख के 100 ले लेना, उसमें क्या है, 400 रख देना मेरे अकाउंट में। कहीं अरे ऐसे नहीं, मैंने कहा अच्छा चलो ठीक है, जाओ 500 ले जाओ। तो अब देखो 500 का डिसीजन क्या हुआ, फ़ायदा क्या हुआ, सुबह सुबह 3 बच्चों की पेमेंट आ चुकी है और अभी मेरे ख्याल से 2 बच्चों की अभी और आने वाली है। तो सोचो, तो ये सोचो, सुबह मैंने 500 दिया और मेरे ख्याल से दो ढाई हज़ार रुपये का सौदा हो चुका है। ऐसी पार्टी भाई। <laughs> तो अब एक चीज़ समझो, ये जो पैसा मैंने अभी उधर दिया तो क्या वो मेरे लिए क्या कहलाएगा, मेरा बिजनेस एक्सपेंस कहलाएगा? नहीं, वो मेरा क्या कहलाएगा, ड्राइंग कहलाएगा। जो भी बिजनेसमैन अपने पर्सनल यूज़ के लिए पैसा निकालता है अपने बिजनेस से, जो भी बिजनेसमैन अपने पर्सनल यूज़ के लिए क्या निकालता है बेटा, पैसा निकालता है अपने पर्सनल यूज़ के लिए, वो आपका क्या कहलाता है, ड्राइंग कहलाता है। समझ में आया कि नहीं आया? देखो यहाँ पे लिखा है स्वयं के खर्च के लिए। स्वयं का मतलब खुद का, खुद का या उससे संबंधित व्यक्तियों का, ठीक है, पर्सनल में आ जाएगा, ठीक है। चलो आगे देखेंगे। अच्छा, वह अगले एक और पॉइंट आप लोगों ने सुना बहुत होगा, डेप्रिसिएशन। और मुझे ऐसा लगता है कि depreciation is just like a mosquito, मतलब खून पीने वाला मच्छर, या आप ये भी कह सकते हैं खून पीने वाला चैप्टर। इसमें S L M method, W D B method, machine account बनाओ, पी एल अकाउंट बनाओ, डेप्रिसिएशन अकाउंट बनाओ, जर्नल एंट्री करो, खरीदो बेचो, फिर खरीदो फिर बेचो, है ना। घबराइए नहीं, आपको पढ़ना है यहाँ पे, टेंशन नहीं लेने का। तो देखो डेप्रिसिएशन क्या होता है, तो डेप्रिसिएशन की सीधी सी एक कहानी होती है, क्या, fall in the value of assets. एक सीधी सी line, fall in the value of the assets due to their use. Not only the use बेटा, not only the use but accident भी यहाँ पे लिख सकते हो आप, ठीक है। क्या लिख सकते हो आप, एक्सीडेंट भी लिख सकते हो आप। Market, change of market taste भी लिख सकते हो, चेंज ऑफ मार्केट टेस्ट भी आप लिख सकते हो यहाँ पे।
अच्छा, चेंज इन मार्केट टेस्ट को हम लोग ऑब्सोलेसेंस कहते हैं, ठीक है। जैसे क्या होता है कि नहीं, आ, फैशन चेंज हो जाना, क्या हो जाना, फैशन चेंज हो जाना। अभी हाँ, चेंज इन टेक्नोलॉजी भी आप लिख सकते हो। कई सारे फैक्टर हैं भाई, कई सारे क्या हैं, फैक्टर हैं। अभी मैं आपको बताऊं, एक, आ, मैंने एक बार देखा था, गर्मियों में अक्सर बच्चियां क्या करती हैं कि जो सलवार सूट पहनती हैं, बड़ा अच्छा लगता है मुझे, इंडियन कपड़ा बड़ा अच्छा लगता है, यहाँ से वो कट करवा लेती हैं, यहाँ से ऐसे, ठीक है। तो मुझे समझ में नहीं आता कि ये कराने की आवश्यकता ही क्या है, ठीक है। तो fashion, this is called fashion. अच्छा चलो ठीक है, वो तो समझ में आता है। एक बार मैं आपको बताऊं, बड़ी कमाल की बात है, और मैं बहुत उस समय बहुत बहुत खुश हुआ था। एक हमारे दादा थे, अस्सी साल के लगभग लगभग, ठीक है। तो वो, अ, अगर आपने देखा होगा तो जो गांव वाले व्यक्ति होते हैं वो थोड़ा पैजामा पहनते हैं, और पैजामे का जो वो पैर वैर वाला रहता है बड़ा फैला टाइप का रहता है, है ना, बड़ा फैला रहता है। तो दद्दू जो, अ, पैजामा पहन के समोसा ले रहे थे मेरे साथ, उसी के जस्ट बगल एक लड़की भी वही तरीके से पैजामा पह-, मतलब उसे क्या कहते हैं, प्लाजो, प्लाजो, हिंदी में पैजामा, इंग्लिश में प्लाजो, ठीक है। तो जब मैंने दद्दू का वो देखा, बगल में वो लड़की भी थी, <laughs> मैंने कहा दद्दू और इसका टेक्नोलॉजी सेम चल रहा है। तो ये भी देखो, चेंज इन टेस्ट। चलो आगे देखेंगे। बड़े प्यार से लोग उसको प्लाजो कहते हैं, है दद्दू पहने रहे हैं, दद्दू का देखी देखा, ठीक है। देखो ये सिर्फ जो, अ, मैं आपको बताऊं, जो फैशन होता है ना बेटा। अच्छा एक बात बताओ, आप लोग फैशन किसको देख के सीखते हो? मैं बताऊं, ये फैशन जो आप देख के सीखते हो ना, वो, अ, ये जो डेली सोप वाली, अ, गोपी बहू और ये कोकिला मोदी आती हैं, ठीक है ना, या वो जो आजकल आ रही हैं, क्या नाम है उनका, अनुपमा, अनुपमा, मैं बहुत दुखी हूँ, अनुपमा सीरियल का नाम सुनते मेरा सर दर्द हो जाता है। देखो आप इसको मैं एक बात में समझाता हूँ, ये अनुपमा है, ठीक है, ये इनके पति बनराज, इनसे इनका डाइवोर्स हो गया, अनुपमा ने दूसरी शादी कर ली, अ, इसके पहले पति ने भी दूसरी शादी कर ली, ठीक है। फिर उसके बाद अब समझो, तो इसकी जो, इसके जो पहले पति की दूसरी बीवी है, ये मम्मी बनने वाली हैं, वो भी अपने पहले पति से, ठीक है। साला गजब का संयोग है, सब लोग मिल के साथ में रह रहे हैं।
मतलब इतना, मतलब आप ये सोचिए यार, इतनी एकता कहाँ से आती है यार, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है, मतलब हे भगवान क्या कहें हम। अच्छा, एक सीरियल और है, ये रिश्ता क्या कहलाता है। भाई साहब मेरे ख्याल से मैं, अ, जब 18 साल का था तब से ये चल रहा है। 18 से अब मैं लगभग 28 से 29 साल का हो गया हूँ, अभी तक साला नहीं पता चला कि ये रिश्ता क्या कहला रहा है। खैर कोई बात नहीं, हमसे पूछ लो हम बता दें। अरे रहने दो, ठीक है। एक ठो आता था नागिन, कभी कभी उसमें इच्छाधारी नागिन पीली कलर की हो जाएगी, कभी लाल कलर की हो जाएगी, सब तो सब साला एक ठो नेवला आ जाता है नागमणि के पीछे। खैर कोई बात नहीं, ये लोग मारे हैं, बेड़ा गर्क कर दिए हैं। और आपको बताऊं, यही लोग आपके दिमाग को डेप्रिसिएट भी कर रहे हैं, ये भी आप जानिए, यही लोग आपके दिमाग को डेप्रिसिएट कर रहे हैं। जितने भी, बेटा ध्यान से सुनिए, जितने भी क्राइम होते हैं, जितने भी क्राइम होते हैं, उस क्राइम का जो मोडस ऑफ अप्रेंटिस होता है वो 90% मैच करता है किसी ना किसी सीरियल, किसी ना किसी मूवी, किसी ना किसी टीवी की घटना से। कोई भी आप उठा के देख लीजिए, ये आप जानिए। कोई भी चीज़ अगर आपको याद हो, जब लॉकडाउन था, रामायण को स्टार्ट किया गया था, सही है, रामायण को स्टार्ट किया गया था। रामायण की जो टीआरपी है अन्य सीरियलों की अपेक्षा बहुत ज़्यादा हो गई थी, सही है कि नहीं है? तो ऐसे सीरियल अच्छे हैं। अब ये नहीं कि, अ, एक मैंने सीरियल देखा था, पता नहीं कौन सा, शायद, अ, 10 वो साल का लड़का था और शायद 22-22 साल की लड़की थी कोई, उसकी उसकी शादी करवा दिए थे, पता नहीं कौन सी, पता नहीं कौन सा सीरियल था, मैं बनूंगी पिया की पता नहीं इसे कुछ करके था। तो 22 साल की, ठीक है, तो हाँ बाल विवाह वाला भी कुछ चला था। खैर डेप्रिसिएट आगे देखेंगे। अच्छा एक चीज मैं आपको और बता दूं, चलिए एक चीज मैं आपको बता दूं, मेरी बात सुनिए बेटा, जो डेप्रिसिएशन होता है वो हमेशा और हमेशा बेटा ह्यूमन मेड स्ट्रक्चर पे लगता है, ठीक है, ह्यूमन मेड रिसोर्स पे लगता है, आप ये हमेशा याद रखिएगा। नेचुरल मेड रिसोर्स पर कभी भी आज तक किसी ने डेप्रिसिएशन लगाने की कल्पना नहीं की है। कारण क्या है इसका? क्योंकि ह्यूमन मेड स्ट्रक्चर या ह्यूमन मेड रिसोर्सेज की लाइफ हमेशा लिमिटेड होती है।
और नेचुरल मेड रिसोर्सेज की लाइफ आपकी अनलिमिटेड होती है। एक चीज़ जान लीजिए बेटा, हर क्षेत्र में बेटा, हर क्षेत्र में एक चीज़ जानिए। अब आप कहोगे कि सर तेल, पेट्रोल, कुआँ ये सब तो लिमिटेड है। मैं आपको बताऊं, ये सिर्फ आपके मन का भ्रम है, अनलिमिटेड है, ठीक है, अनलिमिटेड है। अगर ख़त्म होना होता ना, आज से 20 साल पहले ही ख़त्म हो जाता। तेल कब, तेल कब से चल रहा है, तेल कब से चल रहा है, हमारी ना जाने कितनी पीढ़ियां उसका इस्तेमाल कर रही हैं और आने वाले समय में वो कितना इस्तेमाल करेंगी। ये सिर्फ और सिर्फ नेताओं के बताए हुए चोचले हैं, ये चीज़ जानिए आप। हमारे देश में भी बहुत नेचुरल रिसोर्सेज है, लेकिन हम लोग उसको यूज़ नहीं कर रहे हैं। कारण क्या है? आने वाले 20 साल बाद उसका यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि एक समय आएगा जब दुबई से ख़त्म होगा, हमारे देश से निकलेगा, तो हमारे यहाँ भी शेख पैदा होंगे। <laughs> वल्ला हबीबी। चलिए आगे देखेंगे। तो नेचुरल मेड पे कभी भी आपका डेप्रिसिएशन नहीं लगता, ह्यूमन मेड पे आपका डेप्रिसिएशन लगता है। आगे देखेंगे लोन क्या होता है। लोन, लोन जिसे हम बड़े प्यार से कहते हैं ऋण, या जिसे हम कहते हैं बेटा कि अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए हमने किसी बाहर वाले से पैसा ले लिया और बाद में उसको क्या कर देंगे, पैसा दे देंगे। बाद में उसको पैसा क्या कर देंगे, दे देंगे। अरे भाई हमारा काम हुआ, हमने दे, काम खत्म, सही है कि नहीं है। अब ये जो लोन होता है बेटा, ये दो भागों में बढ़ता है, एक सिक्योर्ड लोन होता है और एक आपका क्या होता है, अनसिक्योर्ड लोन होता है। सिक्योर्ड लोन का मतलब होता है जिसके बदले आपको कोई चीज़ गिरवी रखनी पड़े, जिसके बदले आपको कोई चीज़ क्या करनी पड़े, गिरवी रखनी पड़े। और जिसके बदले कोई चीज़ आप गिरवी नहीं रखते हैं वो क्या हो गया आपका, अनसिक्योर्ड हो गया। जैसे आपके दोस्त ने कहा, हे भाई जरा 20 रुपया देना, तो आप क्या कहोगे कि ला भाई अपना तू पहले कॉपी जमा कर या किताब जमा कर तभी लोन दूंगा। आपने तुरंत 20 रुपया भेज दिया, तो इस प्रकार का आपका अमाउंट क्या कहलाएगा, सिक्योर्ड या अनसिक्योर्ड? अनसिक्योर्ड कहलाएगा। क्यों? क्योंकि अगर आप अपने दोस्त से मांगेंगे, अच्छा अगर आपका अच्छा दोस्त है तो आपको दे देगा, और अगर आपका बहुत अच्छा दोस्त है तो बिल्कुल नहीं देगा। कितने लोग क्लास में ऐसे हैं जिन्होंने पैसा दिया और आज तक वो पैसा मांग ही नहीं पाए हैं या मिला नहीं है? ठीक है, हाँ वो अलग चीज़ है, दोस्ती भी टूट गई। ठीक है, तो यही चीज़ आप देखिए, लोन क्या होता है बेटा, दो तरीके का, एक सिक्योर्ड और एक आपका क्या, अनसिक्योर्ड। ठीक है, तो सिक्योर्ड में क्या होता है कि आप उसके बदले कोई चीज़ क्या करते हो, गिरवी रखते हो, और, अ, अनसिक्योर्ड में उसके बदले कोई भी चीज़ आप गिरवी नहीं रखते हो। ठीक है, आगे देखेंगे, ये इंग्लिश में है, इसको आप लिख लीजिएगा। ठीक है, अभी मैं इसका पीडीएफ आपको भेज दूंगा, परेशान ना होइए। चलिए आगे देखेंगे, लाइबिलिटी। अब देखो लाइबिलिटी क्या है सर, देखो लाइबिलिटी लोन, लोन से ही देखो, ल-, जो लोन है ना वो लाइबिलिटी का एग्जाम्पल है। लोन आपका किसका एग्जाम्पल है? लाइबिलिटी का एग्जाम्पल है। मतलब लाइबिलिटी का कॉन्सेप्ट बहुत वाइडर है। लाइबिलिटी और जो लोन मैंने आपको बताया वो तो सिर्फ एक छोटा सा ट्रांजेक्शन है, आप ऐसे समझो। तो लाइबिलिटी क्या होता है सर? जो आपका क्या होता है कि फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन होता है। जो आपका क्या होता है? फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन, जिसको आपको देना ही देना पड़ेगा। अब उसी लाइबिलिटी को हम कितने भागों में बांटेंगे? दो भागों में बांटेंगे। एक आपका क्या कहलाएगा? करंट, और एक आपका क्या कहलाएगा? फिक्स, या जिसे हम बड़े प्यार से नॉन करंट भी कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? नॉन करंट भी कहते हैं, या जिसे हम कहते हैं आपका लॉन्ग टर्म भी कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी भी कहते हैं। पॉइंट क्लियर हो रहा है? अच्छा, इसकी कहानी क्या होती है करंट की? इसको आपको, अ, साल भर के अंदर अंदर पे करना रहता है। इसको कित-, कब पे करना रहता है बेटा? साल भर के अंदर अंदर पे करना रहता है। और ये आप आफ्टर द वन ईयर, यानी 365 दिन या 12 महीने के बाद भी आपको इसको क्या करना पड़ता है? पेमेंट करना पड़ता है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा? कोई समस्या तो नहीं? चलो आगे देखेंगे। फिर अगला पॉइंट क्या कहता है आपका? रेवेन्यू। रेवेन्यू जिसे आय कहते हैं, जरा इसको एक बार देखिए, मैं आ रहा हूँ एक मिनट में। चलिए आगे देखेंगे। <clears throat> देखिए, अ, यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको समझनी है। जैसे क्या होता है, जैसे क्या होता है रेवेन्यू, रेवेन्यू और इनकम देखा जाए तो इसका कॉन्सेप्ट एक ही होता है। इसका जो कॉन्सेप्ट होता है एक ही होता है, बस इसकी जो डेफिनेशन होती है बेटा वो थोड़ी सी आपकी क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। ठीक है, जैसे देखेंगे जब आप रेवेन्यू की बात करते हैं तो इसमें क्या लिखा है, Total income minus total earning, total income minus total, एक सेकेंड एक सेकेंड रुको, नहीं नहीं नहीं, टोटल इनकम यहाँ से, ये माइनस नहीं है बेटा, ये है total earning which is a done on a selling goods और a services in the business is called the revenue. यानी जब हम टोटल की बात करते हैं, टोटल का मतलब क्या होता है कि भाई आपने क्या किया कि 10 लाख रुपए का सामान बेच दिया, 10 लाख रुपए का क्या कर दिया, सामान बेच दिया। तो जो पैसा आपको मिला या जो पैसा आपको भविष्य में मिलेगा वो आपके लिए क्या कहलाएगा, रेवेन्यू कहलाएगा। और जब आप इनकम की बात करोगे तो इसमें से आप अपने एक्सपेंस को आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, माइनस करना पड़ेगा। और जब आप एक्सपेंस को माइनस कर दोगे तो फिर जो बैलेंस आएगी वो आपकी क्या कहलाएगी, इनकम कहलाएगी। अरे भाई 10 लाख तो मिला, लेकिन 10 लाख को प्राप्त करने के लिए 8 लाख का खर्चा भी किया है, तो आपकी आय कितनी हुई, 2 लाख हुई। आपकी इनकम कितनी कहलाएगी फिर, 2 लाख कहलाएगी। बात समझ में आ रही है बेटा? अब इसी इनकम को दो भागों में बांटा जाता है। ए भैया सुन ले, सुन ले, इसी इनकम को दो भागों में बांटा जाता है। एक आपका कहलाएगा डायरेक्ट इनकम और दूसरा क्या कहलाएगा आपका, इनडायरेक्ट इनकम। बिजनेस की सिर्फ एक ही डायरेक्ट इनकम होती है, ध्यान से सुनिए, बिजनेस की सिर्फ एक डायरेक्ट इनकम होती है जिसका नाम क्या है आपका, सेल, बस और कुछ नहीं है। बाकी जो भी आपको कुछ रिसीव हो रहा है वो आपकी इनडायरेक्ट इनकम होगी। जो भी आपको कुछ रिसीव होगा, चाहे कमीशन रिसीव हो जाए, चाहे आपका, अ, रेंट रिसीव हो जाए, चाहे आपका, अ, इंटरेस्ट रिसीव हो जाए। लेकिन एक चीज़ और सुन लीजिएगा, ये भी डायरेक्ट इनकम और इनडायरेक्ट इनकम ये भी आपके नेचर ऑफ बिजनेस पे ही डिपेंड होती है। ये भी आपके किस पे डिपेंड होती है, नेचर ऑफ बिजनेस। जैसे सपोज करो कि मैं ब्रोकर हूँ, मैं शेयर को बेच और खरीद रहा हूँ, तो शेयर को बेचने और खरीदने से जो मुझे कमीशन मिलेगा वो मेरी डायरेक्ट इनकम हो जाएगी ना। मान लीजिए मैं एक लैंडलॉर्ड हूँ, मैंने घर किराए पे रखा है, तो जो घर किराए से मेरे को पैसा मिल रहा है वो मेरी क्या हो जाएगी, डायरेक्ट इनकम हो जाएगी। मेरी क्या कहलाएगी, डायरेक्ट इनकम कहलाएगी। तो ये भी आपके नेचर ऑफ बिजनेस पे ही क्या करेगा बेटा, डिपेंड करेगा। क्लियर हो गया? लेकिन जो जर्नली जो डायरेक्ट इनकम होती है वो आपकी क्या कहलाती है, सेल कहलाती है। मतलब sale is the example of the direct income. Clear हो गया बेटा? और इनडायरेक्ट में जो भी कुछ आपको क्या हो रहा है, रिसीव हो रहा है। क्लियर हो गया बेटा? आगे देखेंगे। फिर अब बात करते हैं आपके प्रॉफिट की। तो प्रॉफिट क्या होता है सर? अब बात किसकी करते हैं, बेटा एक बात बताओ, आप कबाड़ बेचा आपने, आपने कबाड़ बेचा, कुछ पैसा प्राप्त किया, कौन सी इनकम कहलाओगे, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट? नहीं, दरअसल क्या है ना, सारा दिमाग तो खाने में लगा है, सारा दिमाग तो चिलगम चबाने में लगा है, ठीक है। वो तो अलग बात है कि सर हम भी पढ़ रहे हैं इसीलिए हम पूछ रहे हैं, है ना, वही वाली कहानी, कहानी है बेटा, ध्यान दे लो, ठीक है। आगे देखो ध्यान से, अगला पॉइंट है आपका बेटा प्रॉफिट, और इस प्रॉफिट को दो फिर भाग हैं, पहला क्या है ग्रॉस और दूसरा क्या है नेट। देखो प्रॉफिट क्या होता है, जो भी आपकी इनकम से ज़्यादा आपको रिसीव हो जाए, मतलब बेटा ध्यान देंगे, income is a more than your expense. ए बेटा, income is a more than your expense is called the profit. आपकी इनकम अगर ज़्यादा है आपके किससे, खर्चे से, तो वो आपके लिए क्या कहलाएगा, प्रॉफिट कहलाएगा। क्या कहलाएगा वो आपके लिए, प्रॉफिट कहलाएगा। अच्छा एक चीज़ और सुनना ध्यान से, जब हम यहाँ पे डायरेक्ट, अ, अ, ग्रॉस प्रॉफिट की बात करते हैं या इन, अ, आपका नेट प्रॉफिट की बात करते हैं, इसका फॉर्मूला क्या होता है देखेंगे ज़रा। यहाँ पे आपका बेटा direct income is more than gross profit में आप यहाँ पे लिखेंगे, जब आपका डायरेक्ट इनकम, जब आपका क्या बेटा, direct income is more than direct expense, is more than direct expense, तो जो बैलेंस निकल के आएगा वो आपका क्या कहलाएगा, ग्रॉस प्रॉफिट कहलाएगा। क्या कहलाएगा आपका, ग्रॉस प्रॉफिट कहलाएगा। ठीक है बेटा, समझ में आ गया। मतलब gross income is greater than your, sorry, direct income is a greater than direct expense. और सर नेट प्रॉफिट क्या होगा बेटा, नेट प्रॉफिट क्या होगा, तो नेट प्रॉफिट का कॉन्सेप्ट क्या है समझो जरा ध्यान से। Gross profit plus indirect income, gross profit plus indirect income is greater than indirect expense, indirect expense. आपको याद हो जब आप लोग, अ, फाइनल Account पढ़ रहे थे तो फाइनल Account में आप लोगों ने ट्रेडिंग Account बनाया था, आप लोगों ने प्रॉफिट एंड लॉस Account बनाया था। तो ट्रेडिंग Account में आप ग्रॉस प्रॉफिट फाइंड आउट करते थे। तो अगर आपको याद हो तो ट्रेडिंग Account में सारे डायरेक्ट एक्सपेंस को आप डेबिट साइड लिखते थे और इनडायरेक्ट और, और डायरेक्ट इनकम को किस साइड लिखते थे, क्रेडिट साइड। और डायरेक्ट इनकम में सिर्फ एक ही चीज़ तो आप लिखते थे, क्या, सेल। अब आप कहोगे कि सर क्लोजिंग स्टॉक भी तो लिखते थे, मैं आपको बता दूं, क्लोजिंग स्टॉक इसलिए लिखते थे क्योंकि आप लोग मटेरियल कंजम्पशन का फॉर्मूला यूज़ नहीं करते थे। आप लोग किसका फॉर्मूला नहीं यूज़ करते थे? मटेरियल कंजम्पशन का फॉर्मूला यूज़ नहीं करते थे। अब आप कहोगे कि सर मटेरियल कंजम्पशन का फॉर्मूला क्या है, तो मैं आपको बता दे रहा हूं, सुनिए। मटेरियल कंजम्पशन का फॉर्मूला हमारा क्या होता था? मटेरियल कंजम्पशन, इसका हमारा फॉर्मूला होता है बेटा opening stock plus net purchase. अच्छा, नेट परचेज कैसे आता है पता है ना सबको? Purchase minus purchase return. Net purchase plus expense related purchase, expense related purchase minus closing stock, minus closing stock. ये जो बैलेंस आता था ये आपका मटेरियल कंजम्पशन कहलाता है। क्लियर हो गया बेटा? ये आपका क्या कहलाता था? मटेरियल कंजम्पशन। तो हम लोग मटेरियल कंजम्पशन का फॉर्मूला नहीं लगाते थे, बल्कि हम लोग ये डेबिट साइड में to opening stock, to purchase, फिर क्रेडिट में लिख देते थे बाई क्लोजिंग स्टॉक। लेकिन अगर आपको याद हो तो एक शब्द आप लोगों ने पढ़ा होगा, एडजस्टेड परचेज। याद ही नहीं होगा किसी को, कोई बात नहीं। एडजस्टेड परचेज, तो एडजस्टेड परचेज को ही मटेरियल कंजम्पशन भी कहा जाता है। अगर आप क्लास इलेवेंथ वाली बुक उठा के देखेंगे तो वहाँ पे आपको ये एडजस्टेड परचेज, परचेज का कॉन्सेप्ट आपको दिख जाएगा। ठीक है, खैर चलो कोई बात नहीं, वहाँ नहीं देखा तो अब यहाँ देख रहे हो ना, यहाँ आ रहा है चीज़ें समझ में। ठीक है, चलो आगे देखेंगे। तो ग्रॉस प्रॉफिट क्या होता है बेटा, अगर किसी ने ऐसे पूछा तो, तो आप सीधा कहना कि sir gross profit means balance, excess balance of the direct income, excess balance of the direct income against the direct expense. और अगर किसी ने पूछा कि what is the net profit, आप सीधा कहना the balance of the gross profit and indirect income is the excess than indirect expenses. बस सिंपल सा कहानी। क्लियर हो गया बेटा? चलो आगे देखेंगे। <clears throat> चलिए अगला पॉइंट देखेंगे। ग्रॉस प्रॉफिट हो गया, ये एक्सपेंस देख लेते हैं। एक्सपेंस क्या होता है बेटा? भाई सीधी सी बात है, एक्सपेंस क्या होता है सर? जो कि माल को बेचने के लिए किया जाता है। जो माल को बेचने के लिए क्या किया जाता है, किया खर्चा किया जाता है, वही आपके लिए क्या कहलाएगा? एक्सपेंस कहलाएगा। अब ये एक्सपेंस कितने तरीके, कितने भागों में बटे हैं? दो भागों में, एक आपका डायरेक्ट और एक आपका क्या, इनडायरेक्ट।
देखो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट का कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है। क्या है? डायरेक्ट का मतलब होता है जिसके बिना आपका काम ना हो। डायरेक्ट का मतलब क्या होता है? जिसके बिना आपका काम हो ही ना। और इनडायरेक्ट का मतलब क्या होता है? जो सिर्फ आपको सपोर्ट करे। ठीक है, एक मिनट बेटा, डायरेक्ट का मतलब क्या होता है? जो जिसके बिना आपका काम ना हो। जैसे आप सामान बेच रहे हो तो बेचने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा? खरीदना पड़ेगा ना। कोई भी चीज़ अगर आप बेचनी है तो सबसे पहले आपको क्या करनी है? खरीदनी है। अब आप कहोगे सर हम पेड़वा तोड़ के ला रहे हैं, मान लीजिए हम अमरूद बेच रहे हैं। अरे तो पेड़वा तोड़ के ला रहे हो, मान रहे हैं, लेकिन एक बात बताओ, बेचने के लिए लेबर तो बैठना पड़ेगा ना, बैठाओगे कि नहीं बैठाओगे? तो जो लेबर को पैसा दोगे वो तो खर्चा हो गया कि नहीं हो गया? अरे पेड़ से तोड़े हो तो पेड़ को लगाओगे ना, उसको अपनी दुकान तक लाने में भी तो खर्चा होगा कि नहीं होगा? ये भी चीज़ तो आप समझो। तो एक्सपेंस सर जो कि आपको माल को बेचने के लिए किया जाता है, गुड्स को बेचने के लिए किया जाता है। और ये दो तरीके का है, पहला क्या है आपका डायरेक्ट और दूसरा क्या है आपका इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट क्या करता है? जो सिर्फ सपोर्ट कर रहा है। जैसे एग्जांपल देखो, एडवर्टाइजमेंट। क्या एडवर्टाइजमेंट के बिना हम सामान नहीं बेच सकते? बेच सकते हैं कि नहीं बेच सकते? सैलरी, एक बात बताओ, तीस दिन के लिए पैसा दिया जाता है ना, तो क्या तीस दिन एक ही काम कराया जाता है क्या? अलग अलग ना। तो क्या आप उस अलग अलग काम के काम को बांट पा रहे हो क्या? नहीं बांट पाओगे ना। तो जब नहीं बांट पाओगे तो सीधी सी बात है, ये आपके लिए डायरेक्ट हो जाएगा कि इनडायरेक्ट हो जाएगा? डायरेक्ट हो जाएगा। नहीं भैया, इनडायरेक्ट हो जाएगा। अच्छा, स्टेशनरी, ये जो पेन पेंसिल कटर पेन है, ये सिर्फ एक ही काम के लिए इस्तेमाल होगा क्या? अलग अलग ना। जो आप रिपेयर कर रहे हो, मान लीजिए आप गाड़ी चला रहे हो, तो क्या गाड़ी एक ही रूट पे चलेगी क्या बार बार? क्या मशीन एक ही काम के लिए चलेगी क्या बार बार? समझ में आ गया कि नहीं आ गया बेटा? चलो, लॉसेस क्या होता है सर? अब वही चीज़ें, उसी का अपोजिट कर दो, उसी को क्या कर दो आप, अपोजिट कर दो। ठीक है, किसको अपोजिट कर दो? जो आप नेट लॉस और ग्रॉस प्रॉफिट ला रहे थे, जो आप क्या ला रहे थे, जो आप क्या ला रहे थे, ग्रॉस प्रॉफिट ला रहे थे, और जो आप नेट प्रॉफिट ला रहे थे, उसी को जस्ट अपोजिट कर दो। यानी आपका जो डायरेक्ट एक्सपेंस है इस बार ज़्यादा हो आपके किससे, डायरेक्ट इनकम से, तो आपका क्या आ जाएगा, ग्रॉस लॉस आ जाएगा। और नेट कैसे आएगा? जब आपका gross loss plus indirect expense is greater than your indirect income. Clear हो गया बेटा? चलो फिर तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। तो बाईस टर्म्स हम लोगों ने आज की क्लास में कवर किया है।
आप लोग इसको कल पूरा पढ़कर आइएगा जब आपकी अगली क्लास होगी। तो इस अगली क्लास में हम सबसे पहले आप लोगों से पूछेंगे, सुनेंगे और याद रखिएगा बेटा जी, अगर आप लोगों को नहीं याद आएगा तो कोई दिक्कत नहीं, मेरे पास आप लोगों के लिए एक चीज़ है, ठीक है। कन-, देखिए कन्याएँ आप लोग क्लास के बाहर हैं, क्लास के अंदर आप सिर्फ स्टूडेंट हैं। बाकी चलिए बेटा, चलिए फिर, अ, मिलेंगे अब कल। तब तक के लिए आप सभी अपना, आप लोग बहुत बहुत ख्याल रखिए। कोई भी समस्या आपको रहे तो आप नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं, ठीक है। बाकी ख्याल रखिए आप सभी अपना। जय महाकाल।